कि दूसरा वीडियो है और इसका पहला पार्ट हम अलेडी अप्लोड कर चुके हैं आप जो है यूटूब चैनल पर एक्जाम स्टडि इ एक्स वाई जो है सर्च करके देख सकते हैं और या इद्रिष्टी करंट अफेयर्स करके जो है सर्च करेंगे तो आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी प्ले लिस्ट मिल जाएगी आपको वहाँ पर देख सकते हैं मन्तली वाइज जो है इद्रिश्टी मैगजीन का जो है क्या कहते हैं डिसकसन अपने चैनल के माध्यम से करते रहते हैं चलिए पहला सवाल दूसरे वीडियो का हम देखते हैं कि अपरेल 2020 में विश्ट बैंक के अनुसार COVID-19 महामारी से परभावित भारत की जीडिपी वित त प्रत्सत रहने का अनुमान है तो यहाँ पर आपको बता दें कि 1.5 से 2.8 प्रत्सत रहने का अनुमान लगाया गया है इसके अनुसार विश्ट बैंक के अनुसार यानि कि विश्ट बैंक ने भारत की जीडिपी वित तवर्स 2021 में कितने प्रत्सत रहने का अनुमान लगाय है तो लगाया है एक दस्मलों पांच परस्त से दो दस्मलों आठ परस्त और इसी के साथ यहां पर देख लेते हैं ये अपरेल दो हजार बीस में विश्व बैंक ने अपनी रिपोर्ट साउथ एसिया एकोनामिक अपडेट में कोविड-19 महामारी से परभावित भारत की करके और इससे पूरो विश्व बैंक ने भारत की जीडिपी जो है छे दस्मलों एक परस्त रहने का अनुमान वेक्त किया था यानि कि कोविड-19 महामारी के पहले दोर तलब है कि वर्स 1991-92 के बाद भारत की जीडिपी में सबसे अप्रक्यासित गिरावट दर्ज की गई है यानि कि जो विश्व बैंक ने अनुमान लगाया है कि एक दस्मलों पांच से दो दस्मलों आठ परस्त तक भारत की जीडिपी जो है रहने का अनुमान है तो वो 1991-92 यानि कि भारत में जबसे उधारी करन आया है उसके बाद से जो है यह सबसे अप्रक्यासित बीरावट है और इससे पूर्वत दिखे अगला कंटेंट देख लेते हैं इससे पूर्वत एसियन डेवलप्मेंट बैंक ने वर्स 2020 के लिए भारत की जीडिपी जो है वो चार परस्त पता संयुक तराश्टर ने चार दस्मलों आठ परस्त रहने का अनुमान बेक्त किया था यानि कि 2020 क इसके लिए एसियन डेवलप्मेंट बैंक ने चार परस्त संयुक तराश्टर ने चार। दस्मलों आठ परस्त और इस बार do रहने कि ने जो है किना जीडिपी के अनुमान बताया है तो बार्भल पांट परस्त से लेकर कि दो दस्मलों आठ परस्त के बीच में भारत की ज विसमें एक वित वरस में पूरे डेस में विक्ती संस्था होती है। लोगों की जो है इंकम के रूप में देखने को मिलेगा और यहां पर एक सबसे महत्पूम बात यह है कि इसमें बाहर रह रहे हैं लोगों की कमाई को भी सामिल किया जाता है अगला देखते हैं कि अपरेल 2020 में मनीला इस्थित एसीन डेवलप्मेंट बैंक ने पोविड-19 महा हमारी के खिलाफ लड़ने के लिए भारत को कितने बिलियन डालर का सही होग पैकेज देने का अस्वासन दिया है तो यहां पर एसीन डेवलप्मेंट बैंक ने जो है जिसकी मुक्षाला या हैड़ाफिस जो है फिलिपीन्स की राज़ानी मनीला में इस्थित है इसने दो द अर्थिक और सामाजिक शर्व्यकष्ण 2020 समवाहनिय अर्थ व्यवस्थ्थाओं की ओर यानि कि ये सहन्युक तराश्ट्र के द्वारा एक रिपोट जारी की गई है इस रिपोट नाम है यहां से लेकर के यहां तक यह संयुक्त राश्टर द्वारा एक रिपोर्ट जाजी की गई है उस रिपोर्ट का नाम है इसके अनुसार बित वर्स 2021 के दौरान भारत की जीडीपी व्रिद्धीदर कितने पर सत रहने का अनुवान है अभी आप पोड़ी देर पहले दे के दौरा जो है जीडीपी व्रिद्धीदर क्या होगी तो चार दस्मलो आठ प्रक्सत रहने का अनुवान है अप्रेल 2020 में संयुक्त राश्ट की रिपोर्ट एसिया और परसांत का आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्चान जिसको एस सीएपी 2020 कहते हैं संभानी अर्थ व्यव तो कहते हैं 10 मार्च 2020 तक उपलब आकणों की सूचनाओं पर आधारी था यानि कि सायुक्त राश्ट ने अपनी रिपोर्ट में जो भारत की जीडीपी व्रिद्धीदर 4.8% रहने की बात कही है ये 10 मार्च 2020 तक जो भी डेटा उपलब रथा एकोनॉमिका उसके आधार पर बात नहीं गई है रिपोर्ट की अनुसार मौजोदा वित्वरस 2020 के दौरान भारत की जीडीपी ब्रिद्धीदर 4.8% रहने का अनुमान है जबकि 2021 के लिए जो है ये बड़ोत्री होगी जो की 5.1% रहने का अनुमान है चलिए अगला देखते हैं कि 7 अपरेल 2020 को अरब पतियों की 34 वार्सिक कोप्स की सुची 2020 जारी की गई देखें पोप्स क्या है एक सुची है जो कि क्या कहते है जिसमें अरब पतियों की पोजीशन्स क्या है उसको क्या करते है जारी किया जाता है उसको बताया जाता है इस कि सूची में विष्ट के सरवाधिक धनी व्यक्ति का किताब किसे पराप हुआ है तो जेव बेजोज जो है वो विष्ट के सबसे धनी व्यक्ति हैं जो कि चौना चौनी चोंतीसवी जो है यह सुची थी और कौन सा संस्क्रण था यह सुची में विष्ट के सरवाधिक धनी व्यक्ति का किताब लगा तार तीसरी बार जो है अमेजन की सथाफ़क जो है अमेजन के जो परमुक का है वो है जिफ बेजोस इनको बराप्त हुआ है वह एक सो तेरा बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ इस्वची परसीश अस्थान पर है वहीं पर जो है माइक्रोसाफ्ट के जो है परमुक बिलिग्रेट्स हैं दूसरे अस्थान पर और बर्नार्ड अर्नाल्ड जो है यह परिवाद इनको मिला करके बर्नार्ड अर्नाल्ड यह तीसरे अस्थान पर है वारें बफेट जो की चौथे अस्थान पर है यह लैरी और जिसमें से जो है, सरवादिक अमीर जूह है मुके संबळनी है जिनकी कुल संपति जो है, थीन दस्मलोट चे-इंट बिलियन डालर है, वो 21 अस्थान पर है और इससे पहले वो 13 अस्थान पर थे, यहां पर पुछा जा सकता है कि मुगे संबानी जो है वो कौन से अस्थान पर पहले थे तो तेरा हमें अस्थान पर हैं चुकि यूपी पीचेस में ना वो पीपी पहले के जो है करेंट अफेर्स थोड़ा पूचने का 2018 के पेपर में ट्रेंड देखने को मिला है और उसके बाद में वीमेंस को देख लेते हैं विशु की सबसे धनी महिला वालमार्ट की संस्थापक सैम वाल्टन है सैम वाल्टन की बेटी एलिस वाल्टन है ठीक है तो यहां पर एक स्वाल यह भी बन सकता है जो वालमार्ट की सं पर रहे हैं और इस सुची के सबसे युवा अरफपती जो है कौन है वो काईली जेनर है जो की बाइस वर्स ये हैं बाइस साल के है काईली जेनर देख सकते हैं कि एक बिलियन डालर की संपत्ति के साथ उन्जी सो नभी में अस्तान पर है और उसके बाद में सबसे प्रद्ध जो है अरफपती कौन है वो क्या कहते हैं वो चांग यूंचुंग यूंचुंग है जो की एक दसमर लोग एक बिलियन डालर के साथ में हैं उन्की संपत्ति यानि कि हमने यहां पर कई चीजी देख लिए तो विस्व के सबसे ब्रद्ध जो है क्या क्या कहते है आरफपती क हैं और दूसरे अस्थान पर जो है वो बिल गेट्स हैं तीसरे अस्थान पर जो है वो कौन है बर्नार्ड अर्नार्ड यों परिवार है चौत्य अस्थान पर कौन है वो बारिन बफट है पांचवे अस्थान पर कौन है वो लैरी इलीसन है और वहीं पर जो है सात्वे अस् को भारती प्रतिश्परदा आयोग ने किस कम्पनी को GMR कमलांग एनर्जी लिम्तेड का अधिगरहन करने की मनिजूरी प्रदान की है। की लिए मंजूरी परदान की है और यहां पर देख सकते हैं कि क्या कहते हैं कि ऐसा कब हुआ है ऐसा मनलब किस कानून के तहत हुआ है तो ऐसा भारती परतिस परदा आयोग ने जा कहते हैं परतिस परदा अधिनियम दोहजार दो की धारा एक टीस वन के तहत हुआ है और इस मं 8% हिस्सेदारी JSW क्या कहते हैं जो कंपनी का नाम है JSW Energy Limited जो होगी वो इसकी हिस्सेदारी करेगी और यहां पर देख सकते हैं कि GMR कमलांग Energy Limited यह है कि यह उड़ीसा के टेक्नाल जिले में कमलांगा गाउं में जोस्तित है जो कोईला अधारी thermal power plant के मादन से बिजली उतपादन करती है यहां पर अगर मिलांग करने के लिए आ जाता है कमलांग Energy Limited तो इसका जो है मिलां होगा वो बिजली उतपादन से होगा या अगर company to company मिलांग करने के लिए आता है तो इसका मिलां जो हम एक जगा और कर सकते हैं को कर सकते हैं कमलांग Energy Limited का मिलां जो है हम जे एस डब्ली एनरजी लिम्टेड से कर सकते हैं जानी की GMR का मिलां जो हम जे एस डब्ली से कर सकते हैं उसके बाद में दो अपरेल दो हजार बीस को विस सुबैंक ने COVID-19 से मुकाबला करने के लिए भारत को कितने अरफ डालर की आपातकाली ने आर्थिक साहयता मंजोड की है तो भारत को एक और डालर की आर्फिक साहयता विस सुबैंक जो हो हम धेगा और यहां देख सकते हैं कि विस सुबैंक से दालर और स्री लंका के लिए जो है वो बारत अपरेल 2020 को भारती प्रतिस परधा आयोग द्वारा प्रदत्त मंझूरी के तहत तिलिस्टिकर वेंचर्स एलल पी रेली गियर हेल्थ एंसुरेंस कंपनी लिम्टेड की कितनी एक्विटी सेर्पूंजी का अधिगरहन करेगी तो यहाँ पर अधिगरहन जो होगी वो कंपनी के तहट होगी अब यहाँ पर कवं सी कंपनी हों उसका नाम भी यहाँ पर नहीं हो आगा गया हुशन को आगे देखते हैं तो वह र्यूंक को पर सुकत की परकिम्रस की हिस्टेडारी करेगी तो यह कंपनी का नाम है त्री सिखर वेंचर्स और यह त्री सिखर वेंचर्स जो है वह लपी नहीं त्री सिखर वेंचर्स लपी जो है यह रिलेगियर हेल्थ एंसुरेंस कंपनी लिंटेड की हिस्चे धारी जो है वह 18 दुखलो 9500 करेगी भारती प्रतिस्प्रदा आयो की मंदूरी के बादूद यानि कि अगर कि 3 अपरेल 2020 को ACI विकास thereiving बैंक में अपनी वारशिक रीपोर्ट के जारी कि प्रटिक साल एक केर जारी कि जा जाता है इस डिपोर्ट में vulnerprises 2020 में भारत के सकल गहज्य लीकर जीडिपी की बित रीदर कितने प्रत सतsan रहने का उनवान लगा है तो यहां पर जो ए डीबी ने चार प्रत जो है बारत की जीडि देगर परियास को बताया है एंवान लगाया है और एंवान लगाया है और डख्षियर एसीया की जो विकास दर्ड कितना बताया है वह बता है चार दसमालो एक परस्त से घटा करके 2020 में चे परस्त रहने का अनौण बता बताया है यानि कि दो 2019 के मुकाबले जो घटी है बिद्धीदर वो है 4.1 परसत होगी और ये 2021 में 4.1 परसत से बढ़ करके छे परसत रहने का अन्वान एडीवी ने दक्षिन एसिया के लिए बताया है तो इसी वीडियो के साथ में आर्थिक परद्रिश का जो है भाग समाफ्त होता है जिसको मैंने दो वीडियो में कबर किया है और वीडियो को आप लोग लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना न भूले और अपने सुझाओ हमें जो है कमेंट बाक्स में जरूर बताया करें वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और सब्सक्राइब करें